हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं doctor Kumar education clinic. I am post doctorate in clinical medicine and the metabolic science and I am specialise in preventive cardiology. तो uh, जितनी भी दिल की बीमारियां हैं या कार्डियोलॉजी के बारे में जितनी भी चीज़ें हैं, तो आज हम सबसे पहले आपको ये समझाने की कोशिश करेंगे कि ejection fraction क्या होता है, heart का जो काम है कैसे वो काम करता है, और यदि आपका ejection fraction कम है तो फिर आपको क्या एंजियोग्राफी या फिर बाईपास कराना ज़रूरी है, दवाइयों से या लाइफ मॉडिफिकेशन या कुछ नेचुरल Exercise से क्या आप without एंजियोग्राफी without angioplasty survive कर सकते हैं और वो आ, क्या परसेंटेज है। देखो, ejection fraction जब आप इको के लिए जाते हैं, इकोकार्डियोग्राफी जब आपकी होती है, जनरली आपको जब चेस्ट पेन होता है या फिर आपको सांस फूलता है या फिर आपको कई बारी देखते हैं कि माइल्ड स्ट्रोक आ जाता है, तो आप पहले ईसीजी कराते हैं और ईसीजी में कुछ इस तरह के इंडिकेशन मिलते हैं, तो फिर सेकंड टेस्ट आपका इको होता है या टीएमटी या ट्रेडमिल पे जो टेस्ट होता है वो होता है। तो जो इको के अंदर हमें ये पता लगता है कि आपका जो दिल है वो कितना percentage of the blood body में फ्लो कर पा रहा है, तो इसको हम कहते हैं ejection fraction. मतलब दिल का काम करने का जो तरीका है वो ये है कि इस तरीके से समझ लीजिए कि 100 एम एल यदि ब्लड आया दिल के पास तो दिल ने कितना ब्लड फिर पंप कर दिया टुवार्ड्स से बॉडी और टुवार्ड्स से heart और टुवार्ड्स से आर्टरीज। मतलब पूरा शरीर में जो आपको ब्लड मिलता है, जो ब्लड से ऑक्सीजन मिलती है, जो न्यूट्रिशन मिलती है, उसको फैलाने का, उसको प्रोवाइड कराने का जो काम है वो आपके दिल का है। और उस फंक्शन को, उस कार्य को, उस स्पीड को हम ejection fraction कहते हैं और उसको हम परसेंटेज में डिफाइन करते हैं। तो जब आप इको की रिपोर्ट देखते हो तो उसके अंदर आपको ना एक परसेंटेज मिलेगा कि आपका ejection fraction कितना था। तो उसमें आपका 40 हो सकता है, 45 हो सकता है, 50 हो सकता है, मतलब मोर देन जनरली 25 आपको मिलेगा। तो अब मैं इसको अलग-अलग कैटेगरी में डिफाइन करूंगा और आप उसको ध्यान से सुनिए और समझिए, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए एक लाइफलाइन होगा, एक गाइडलाइन होगा और ये आपके बहुत सारे तनाव को जो आपने डेवलप कर लिया है या जो हेयर एंड there डॉक्टरों के द्वारा जो आपको एक कन्फ्यूजन दे दिया गया है, उससे आप बाहर निकल पाएंगे। ये क्लियर हो पाएगा आपको कि आपको एंजियोग्राफी की आवश्यकता है या नहीं, आपको बाईपास की आवश्यकता है या नहीं, क्या आप दवाइयों से with exercise and diet restrictions ठीक रह सकते हैं, कितना रिस्क है और कितने परसेंटेज पे आपको इन सब के बारे में सोचना चाहिए। जनरली देखो, यदि आपका सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा है तो ये हाई साइड है, हायर साइड है और इसके भी अपने नुकसान होते हैं, क्योंकि यदि पूरी तरह से वो खाली हो जाता है और सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा यदि ejection fraction आपका आ रहा है तो इसके भी अपने नुकसान होते हैं, लेकिन ये बहुत रेयर होता है। जनरली जो नॉर्मल हेल्दी लोग हैं उनका 50 से 70 परसेंट के बीच आएगा। यदि आपका ejection fraction 50 से 70 परसेंट के बीच है तो आपको कोई तकलीफ किसी तरह की नहीं होगी, you are a completely fine and healthy. फिर आपके चेस्ट पेन का या सांस फूलने का जो कारण है वो आपका ब्लड प्रेशर हो सकता है, आपको कोई रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम है, सीओपीडी है, या आपके लंग्स की वीकनेस है, या कुछ और दूसरे अंडरलाइन रीज़न हो सकते हैं। उसको इन्वेस्टिगेट करने की और उसका डायग्नोसिस बनाने की ज़रूरत है। इसके बाद आते हैं कि यदि 50 परसेंट से लो होता है तो 50 परसेंट से लो वाली जो है कैटेगरी है उसको हमने तीन कैटेगरी में बांटा है। 50 परसेंट से यदि कम है आपका ejection fraction तो ये लो माना जाता है, लेकिन 40 से जो 50 परसेंट के बीच की रेंज है ये बहुत क्रिटिकल है। यदि 40 से 50 परसेंट के बीच में आपका ejection fraction है तो आप with a life style modification, with a right medicine, right medicine से मेरा मतलब है यदि डायबिटीज़ है तो डायबिटीज़ को नॉर्मल रखिए, बीपी है तो बीपी को नॉर्मल रखिए, फैटी लीवर है तो उसको ट्रीट करिए, और यदि आपको कोलेस्ट्रॉल, हाई कोलेस्ट्रॉल है उसको ट्रीट करिए, और यदि आपको ओबेसिटी है, कोई मेटाबॉलिक प्रॉब्लम है लाइक कॉन्स्टिपेशन है, उसको आप ट्रीट करिए। और जो रेगुलर प्रिस्क्राइब्ड दवाई हैं आपके फिजिशियन या कार्डियोलॉजिस्ट के द्वारा जो आपको दी गई हैं वो आप रेगुलर लीजिए। उसमें आपका ejection fraction बढ़ाने वाली एक कैटेगरी होती है दवाई की, एक आपका बीटा ब्लॉकर्स होगा जो बीपी को नॉर्मल रखेगा, आपके दिल की धड़कन को नॉर्मल रखेगा, और एक दवाई होगी यदि आपको डायबिटीज़ है तो उसको नॉर्मल रखने वाली। मेरा कहने का मतलब ये है कि आपका यूरिक एसिड, आपका कोलेस्ट्रॉल, आपका ब्लड प्रेशर, आपका डायबिटीज़, आपका वेट, आपका फैटी लिवर और आपका कॉन्स्टिपेशन, ये सब आप नॉर्मल रखिए, मैनेज करिए, इनको नॉर्मल रेंज में रखिए, और जो आपकी प्रिस्क्राइब दवाई है वो दवाई लीजिए। प्लस आप अपने खाने में रिफाइंड फूड तो कम्प्लीटली बंद कर दीजिए। कुकिंग ऑयल में आप मस्टर्ड ऑयल या ऑलिव ऑयल यूज़ करिए, और ओकेजनली आप इन अ लिमिटेड अमाउंट देसी घी भी यूज़ कर सकते हैं। लेकिन फैट और रिफाइंड मतलब काला नमक, सेंधा नमक खाइए, सफ़ेद नमक बंद कर दीजिए, सफ़ेद चीनी और सफ़ेद चीनी से बने प्रोडक्ट वो आप अवॉइड करिए। उसके बजाय आप लिमिटेड नेचुरल शुगर ले सकते हैं, यानी गुड़ शक्कर खा सकते हैं।
उसके बाद आता है कि आपका पपैया और आपका आ, मतलब सेब, ये आपको मदद करता है, ये आपके मेटाबॉलिक लोड को कम करता है, तो ये आप शामिल करिए। और ग्रीन और रेड वेजिटेबल खाइए, हरा साग खाइए, प्लस आप अपने पेट को ठीक रखिए, मतलब कॉन्स्टिपेशन आपको नहीं होना चाहिए। ईसब घोल लीजिए, ईसब घोल से आपका कोलेस्ट्रॉल भी कम होता है, आपका ब्लड शुगर भी कम होता है, मोटापा भी कम होता है और ये आपके मोशन को रेगुलेट करता है, कॉन्स्टिपेशन को ठीक करता है। तो जो ejection fraction जिनका कम है, जो दिल के मरीज हैं, जो डायबिटीज़ शुगर के मरीज हैं या फिर ओबेसिटी है, उनको ईसब घोल ज़रूर खाना चाहिए। Isabgol is a good natural food, natural fibre for the metabolic problems and the cardiac problems. इसके बाद आता है आपका कि जो लोग वॉक कर सकते हैं वो 20 से 30 मिनट रिस्ट वॉकिंग करें, यानी कि इसका मतलब है कि आप तेज़ पैदल चलिए और एक हफ्ते के अंदर आपको 150 मिनट का टारगेट रखना है। 150 से 200 मिनट आपको पैदल चलना है विद इन ए फाइव और सिक्स डेज। सेवन डेज मत करिए, एक दिन आप रेस्ट करिए। तो एक दिन के अंदर मैक्सिमम मिनिमम 25 और मैक्सिमम 40 मिनट आप वॉक करिए, उससे ज़्यादा आपको आवश्यकता नहीं है। डीप ब्रीदिंग करिए, प्लस माइंडफुलनेस करिए, यानी मेडिटेशन करिए, आप चैंटिंग भी कर सकते हैं। <clears throat> इससे आपको बहुत बड़े फायदे होते हैं। डीप ब्रीथिंग से और वॉकिंग से आपका ब्लॉकेज जो है आर्टरीज का वो कम होता है और आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा मिलता है, और विद नेचुरल दवाइयाँ, और आप अपने डॉक्टर के सुपरविजन में रहिए। तो ये है गाइडलाइन आपको, यदि 40 से 50 के बीच में आपका रेट आता है तो ejection fraction. अब बात आती है कि यदि आपका 40 से 25 के बीच है या 40 से नीचे है, 15 है या 20 है, तो तब क्या इलाज होगा। यदि आपका ejection fraction 25 से 40 के बीच है तो आपको एंजियोग्राफी कराना चाहिए, और एंजियोग्राफी के बाद यदि आपके डॉक्टर ये कहते हैं कि आपको बाईपास की ज़रूरत है तो आपको बाईपास के लिए भी जाना चाहिए, क्योंकि angiography is the right accurate test जो हमें ये आइडिया देगा कि आपके आर्टरीज के अंदर ब्लॉकेज की क्या कंडीशन है, आपकी आर्टरीज की क्या कंडीशन है, आर्टरीज रप्चर तो नहीं हो गई है, डैमेज तो नहीं हो गया है, आपके heart का कोई टिश्यू, कोई पार्ट, कोई डैमेज तो नहीं है, या फिर उसमें स्वेलिंग तो नहीं है। इसको देखना पड़ेगा और उसके बाद फिर डिसीजन होगा कि आपको एक आर्टरीज को खोलना है, दो को खोलना है या तीनों को खोलना है, और किसमें कितना परसेंटेज ब्लॉकेज है, तो वो उससे डिसाइड होगा। लेकिन जो 40 परसेंट से अबव हैं वो अपनी लाइफस्टाइल को मॉडिफाई करें, अपनी दवाइयाँ लें, पॉजिटिव रहें, तो फिर विदाउट ए एंजियोग्राफी और without a bypass, without any other investigation, any procedure आप ठीक रह सकते हो। लेकिन एक बात सबको क्लियरली ध्यान में रखनी होगी कि आप Exercise से और दवाई से अपना ejection fraction यानी जो कैपेसिटी है आपकी heart की ब्लड को पंप करने की, उसको पाँच से seven, five to seven percent ही बढ़ा सकते हैं। ऐसा नहीं हो सकता कि दवाई से लाइफ स्टाइल मॉडिफिकेशन से आप टेन या ट्वेंटी बढ़ा दें या ड्रामेटिकल चेंज कर लें, और उस प्रक्रिया में भी तीन से छः महीने का टाइम लगेगा। यानी कि यदि 40 से 50 परसेंट के बीच आपका ejection fraction है तो आप दवाई लें, लेकिन आप इको या ईसीजी के द्वारा आप उसकी मॉनिटरिंग पे रहें। यदि आपका ejection fraction बढ़ना शुरू हो जाता है एक महीने के बाद या दो महीने के बाद, तो फिर आप अपनी दवाइयों से with a regular life style modification and the right food आप दवाई से कंटिन्यू कर सकते हैं। उसमें एंजियोग्राफी और बाईपास की कोई आवश्यकता आपको नहीं होगी। अब एक दूसरी बात आती है कि यदि कॉन्स्टेंटली हम एक जगह ही रहते हैं, आप ये नहीं बढ़ता रेट, तो क्या फिर कंटिन्यू कर सकते हैं? हाँ, बिल्कुल कंटिन्यू कर सकते हैं, लेकिन 40 से 50 परसेंट के बीच में आपका रेशो आना चाहिए। यदि 40 से कम है तो फिर आपको एंजियोग्राफी के लिए जाना होगा और आपको बाईपास के लिए जाना होगा। यदि 40 से 50 के बीच में है तो आप फिर इसके साथ स्टक रह सकते हैं हैप्पीली। अब नेचुरली आपका रीज़न क्या होता है कि वो कम हो जाता है रेट? जनरली 90 परसेंट रीज़न होता है कोरोनरी आर्टरी डिसीज। इसका मतलब है कि आपकी जो तीन नलियां हैं जो आपके दिल को ब्लड और ऑक्सीजन देती हैं, उसके अंदर जमावड़ा, और उस जमावड़े का कारण होता है आपका stress, sleeping disturbance, blood pressure, diabetes और ब्लड का गाढ़ा होना, या फिर आपका यूरिक एसिड बढ़ना, जिसको हम आरएचडी कहते हैं, rheumatoid heart disease. Rheumatoid heart disease में आपको स्वेलिंग आ सकती है और आपको परफोरेशन हो सकती है और आपका जो आर्टरीज है वो कई बार डैमेज भी हो सकता है, तो उसको भी हमें देखने की ज़रूरत है। तो आपको एक क्लिनिकल पैरामीटर्स को ध्यान रखना है, प्लस लाइफस्टाइल, प्लस आपकी दवाइयाँ रेगुलरली, तो आप बाईपास से बच सकते हैं और एंजियोग्राफी से भी बच सकते हैं। तो ये एक सीधा सा तरीका है, एक सीधी सी चीज़ है। नेचुरली बहुत सारे लोगों ने पूछा है कि आयुर्वेद में ejection fraction को बढ़ाने का क्या मतलब चीज़ हो सकती है। आयुर्वेद में ब्रीथिंग Exercise, मेडिटेशन, वॉकिंग, उससे आपको काफ़ी फ़ायदा होता है। Thank you very much and take care yourself.